हाय फ्रेंड, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की वीडियो में बताए गए अगर आप एक बार यह नुस्खा प्रयोग करके देखेंगे तो बिल्कुल ही दोस्तों आपके दांत दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप लोगों को वीडियो में जो घरेलू उपाय बताने वाला हूँ, इस उपाय को करने के बाद आपके दांत दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों को कमेंट आते हैं कि सर मेरे दांत दर्द होता है, दांत दर्द ठीक करने के लिए मैं कौन सा घरेलू नुस्खे का प्रयोग करूँ। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, दांत दर्द कई कारणों की वजह से होता है। अगर खाना खाने के दौरान दांत में खाने के जो कण फंस जाए, इसके वजह से भी दांत दर्द होते हैं। कभी कभी हम ऐसे चीज़ों को खा लेते हैं जो कि काफ़ी कठोर होता है, इसके वजह से भी दांत दर्द होते हैं। अगर आप मेडिकल में मिलने वाले दवा का प्रयोग करते हैं तो दोस्तों ये आपके दांत के दर्द को तो ठीक करता है, लेकिन दांत में लगे कीड़े को बाहर नहीं निकाल पाते। और अधिकतम आप देखना, दांत में लगे कीड़े की वजह से ही दांत दर्द होता है। अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो घरेलू नुस्खे बताऊंगा। दोनों घरेलू नुस्खे में से कोई भी आप एक नुस्खे का प्रयोग करके आप दांत दर्द को ठीक कर सकते हैं, दांत में लगे कीड़े को बाहर कर सकते हैं, दांत के पायरिया को भी ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों यह नुस्खा बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाजू में बने बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूं आयुर्वेद के संबंध में इसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत सबसे पहले मिल सके। दोस्तों इस नुस्खे में आपको मैं दो तरीका बताऊंगा दांत दर्द ठीक करने के लिए। पहला दोस्तों, आप जो फिटकिरी का प्रयोग कर सकते हैं दांत दर्द ठीक करने के लिए। दोस्तों ये वही फिटकिरी हैं जो कि आपको सैलून की दुकान में मिलते हैं और चेहरे को साफ करने के लिए, चेहरे पे रंगत लाने के लिए फिटकिरी का प्रयोग किया जाता है। ये आपको अपने नज़दीक के राशन की दुकान पे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो लगभग आपको इतनी सी मात्रा में ये छोटा सा टुकड़ा आपको लेना है फिटकिरी का, इतनी सी छोटी सी टुकड़ी। इसके बाद आपको लेना है एक गिलास कुछ इस तरह से पानी। एक गिलास पानी में आपको छोटे से टुकड़े डाल देनी है और इसे आपको गर्म आंच पे पाँच मिनट पाँच मिनट तक आपको इसे पकानी है। इसके बाद इस पानी से थोड़ा सा ठंडा कर लेना। पकाने के बाद इस पानी से आपको अपने दांतों को यानी कि मुंह को कुल्ला करनी है। अगर आपके दांत से खून निकलता है तो इस उपाय को करने के बाद आपके दांतों से खून निकलना बंद हो जाएंगे, आपके दांत दर्द ठीक हो जाएंगे, दांत के कीड़े मर जाएंगे। इसके बाद मैं आप लोगों को दूसरा उपाय बताता हूँ। ये उपाय मैं पहले भी बता चुका हूँ। दूसरा उपाय करने के लिए आप घर पे मिलने वाले लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी का गुण पाए जाते हैं जो कि दांत के दर्द को ठीक करते हैं और दांत में लगे कीटाणु को मारने का काम करते हैं। तो आपको दो से तीन दाने इस तरह से लेनी होती हैं लहसुन की।
इसके बाद आपको इसे पीस लेना है। पीसने के बाद हो सके तो आप थोड़ा सा इसके साथ में नींबू का रस भी मिला सकते हो। अगर नींबू नहीं मिल पाते तो आप केवल ये जो आप देख रहे हैं ना लहसुन, इसको पीस करके दांत पे लगा सकते हो। बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट पाँच मिनट में दांत दर्द ठीक हो जाते हैं। हमने इस चैनल में पहले भी वीडियो बना के रखा है इसके संबंध में, काफ़ी सारे लोगों का दांत दर्द भी ठीक हो चुके हैं। अगर वो ये उपाय को किए तो कमेंट में ज़रूर बना बताना। तो अगर आप बहुत लंबे समय से दांत दर्द से परेशान हैं तो ये उपाय ज़रूर करें, बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट आपके दांत दर्द ठीक हो जाएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।